Yo, JJK Manga is here. JJK Manga chapter 264 officially आ चुका है एंड ये वाला चैप्टर बहुत ही ज्यादा एपिक है। तो चैप्टर 263 के अंदर यानी कि प्रीवियस चैप्टर के अंदर हमने देखा था कि यूटा के साथ मिलकर यूजी और टोडो फाइट करते हैं अगेंस्ट सुकुना, बट यूटा यहाँ पे बैटल शुरू होने से पहले ही नीचे गिर जाता है, मतलब कि किंजाकू की टेक्निक अब बंद हो चुकी है। जिसके बाद यूजी फाइट करता है अगेंस्ट सुकुना, टोडो उसकी हेल्प करता है अपने बुगी वुगी की हेल्प से। यूजी लगातार सुकुना के ऊपर डिसमेंटल पे डिसमेंटल मारी जा रहा था ताकि सुकुना से मेगुमी को वो अलग कर सके एंड वो वर्क भी कर रहा था, लेकिन सुकुना इतनी जल्दी हार थोड़ी मानेगा। अब यूटा ने बैटल में आने से पहले एक प्लॉटिंग की थी जहां पे उसने एंजल और हाना से पूछा था उनकी कर्स टेक्निक यानी कि जैक ऑफ लैडर का इस्तेमाल करने के लिए एंड में सुकुना को खत्म करने के लिए। एंड इसके बाद at the end of the chapter हमने देखा कि यहाँ पे एंजल ने यानी कि हाना ने इस्तेमाल कर दिया जैक ऑफ लैडर सीधा सुकुना के ऊपर एंड that's it. तो चैप्टर वहीं पे एंड हो जाता है एंड ये वाला चैप्टर वहीं से स्टार्ट होता है। तो चैप्टर की स्टार्टिंग के अंदर हम देखते हैं कि सुकुना के ऊपर जैक ऑफ लैडर सीधा जाकर लगता है, लेकिन जिसके बाद सुकुना ये नोटिस करता है कि यहाँ पे एंजल की जो कर्स टेक्निक यानी जैक ऑफ लैडर है ये बहुत ही ज्यादा वियर्ड है, क्योंकि जब यूटा ने उसका इस्तेमाल किया था अपने डोमेन के अंदर तब वो उसके लिए स्पेसिफिक टारगेट चूज कर सकता था कि किसके ऊपर जैक ऑफ लैडर को लैंड करना है। लेकिन यहाँ पे जो प्रॉब्लम है भैया वो ये है कि जैक ऑफ लैडर हर कहीं गिर रहा है, यानी कि टोडो पे भी गिर रहा है एंड ब्रैट पे भी। हाँ, सुकुना अपने यूजी को ब्रैट ही बोल रहा है, उसका नाम ही नहीं ले रहा है यार, इज्जत ही नहीं बंदे की। सुकुना बोलता है कि टोडो और ब्रैट के ऊपर अगर दोनों के ऊपर जैक ऑफ लैडर गिर रहा है तो उनको भी ये असर करेगा, इसी वजह से वो लोग इंटरफेरेंस नहीं कर सकते मेरे बीच में। तो इसका मतलब है कि मेरे पास चांस है एंजल को टपकाने का एंड इसीलिए वो सीधा बढ़ता है एंजल को मारने के लिए। वो बोलता है कि मैंने पिलर ऑफ लाइट के स्केल को अगर बढ़ा दिया तो एंजल खत्म है। अब एंजल यहाँ पे हाना को बोल रही है पीछे हटने के लिए, क्योंकि अगर सुकुना ने उसको मारा तो वो खत्म, वन हिट शॉट हो जाएगी वो। लेकिन हाना को यहाँ पे मौका मिलता नहीं है हिलने का एंड पीछे आ जाता है the king of curses Sukuna. अब सुकुना यहाँ पे बहुत ही ज्यादा गहरी लाइन बोलता है। सुकुना बोलता है कि वो दोनों को एग्जिस्ट करते हैं एक ही बॉडी के अंदर, वो लोग कुछ भी नहीं है, एक स्ट्रॉन्ग टेक्निक है विथ अ वीक शेल, क्योंकि अब हाना के पास एक ही हाथ है, एक हाथ नहीं है एंड इसी वजह से वो लोग उतना आउटपुट अब जनरेट नहीं कर सकते जो कि वो पहले कर पा रहे थे। सुकुना बोलता है कि मैं मेगुमी की बॉडी से बाहर आने से पहले तुम्हारी जिंदगी खत्म कर दूंगा एंजल, एंड जिसके बाद वो एंजल के ऊपर एक ब्लैक फ्लैश लैंड करने ही वाला होता है कि तब वहां पे टोडो आ जाता है। अब टोडो वो ब्लैक फ्लैश अपने ऊपर लैंड करवाता है एंड उससे उसको काफी ज्यादा डैमेज पड़ता है, जिसको देखने के बाद सुकुना बहुत ज्यादा शॉक हो जाता है एंड वो बोलता है this man he is a jujutsu sorcerer to his very core. अब सुकुना का ब्लैक फ्लैश जैसे ही टोडो को लगता है वो बहुत ही ज्यादा स्पीड से, रॉकेट की स्पीड से जाकर टकराता है एक बिल्डिंग से बहुत ज्यादा दूर, मतलब भाई मैसिव अटैक था। एंड सिर्फ टोडो ही नहीं, टोडो के साथ एंजल भी, दोनों जाकर गिरते हैं एक बिल्डिंग के छोर के ऊपर एंड, uh, टोडो की हालत थोड़ी खराब हो चुकी है। अब सुकुना बोलता है कि जब ये दोनों आउट ऑफ कमीशन है तो मेरे पास सिर्फ एक बंदा बचा है जिसको मेरे को पेलना है, मतलब कि अब एंजल को तो मैं बाद में देख लूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं इस ब्रैट की बैंड बजाता हूँ। अब यहाँ पे एक बहुत ही फनी पैनल हमें देखने मिलता है। यहाँ पे हम देखते हैं सुकुना को जो कि उस लाइट से जैक ऑफ लैडर की ऊपर चढ़ रहा होता है पत्थरों पे से जंप मार मार के, लेकिन उसके पीछे यूजी भी जा रहा होता है। एंड सुकुना बोलता है कि ये ब्रैड मेरा पीछा करते करते ऊपर तक आ गया, इवन दो इसकी बॉडी बर्न हो रही थी लेकिन ये फिर भी मेरे को चेस करते करते ऊपर आ गया। अब सुकुना यहाँ पे कुछ करे उससे पहले यूजी उसके ऊपर एक बहुत ही पावरफुल पंच लैंड करता है एंड उसका थोबड़ा ऐसा हो जाता है। अब लेकिन यूजी इतने पे नहीं रुकता, यूजी सुकुना का पैर पकड़ता है एंड उसको जमीन पे पटकता है, लेकिन जमीन पे पटकने से पहले वो लोग हवा में है, नोटिस करो, पटकते पटकते वो पूरी की पूरी बिल्डिंग तोड़ देता है, बंदे की हालत खराब कर दी है। सुकुना भी लाइक मारो। अब सुकुना को यहाँ पे जमीन पे पटकने के बाद, बिल्डिंग को तोड़ने के बाद यूजी और सुकुना नीचे पहुंच जाते हैं। अब सुकुना यहाँ से बचने की कोशिश करता है लेकिन यूजी यहाँ पे कैंची की टेक्निक चलाता है। अब यूजी यहाँ पे अपने डिसमेंटल का इस्तेमाल कर रहा होता है, सुकुना पे कैंची चला गया क्योंकि उसकी टेक्निक इसी तरह काम करती है, लेकिन सुकुना वहाँ पे जंप करता है एंड यूजी के ऊपर एक बहुत ही पावरफुल पंच मारता है एंड यूजी भी लाइक what the heck. अब नरेटर बोलता है कि एक और ब्लैक फ्लैश का इस्तेमाल कर दिया है, the king of curses की curse technique, reverse curse technique वापस आ चुकी है, तुम सही सुन रहे हो भैया। अब सुकुना यहाँ पे यूजी को लगातार पीटे जा रहा है, कभी पंच, कभी लात, कभी घुसे, कभी हाथ, मारे ही जा रहा है नॉन स्टॉप। और आगे वो बोलता है कि मुझे रिस्की मूव्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए गोजो सातोरू की तरह, क्योंकि उसका कोई काम ही नहीं है। अब सुकुना यहाँ पे यूजी की बेइज्जती करते हुए बोलता है कि बस मेरे को थोड़ा सा वेट करना है, मुझे कुछ जल्दी घाई नहीं है, वैसे भी ये ब्रैट मेरी लाइफ के लिए इतना बड़ा कोई थ्रेट है नहीं, तो मुझे बस अपनी टेक्निक को रिकवर होने देना है, जिसके बाद मैं इसकी बैंड बजा दूंगा। अब यूजी यहाँ पे डिसमेंटल फिर से इस्तेमाल करता है सुकुना को नीचे गिराने के लिए, लेकिन वो नहीं गिरता एंड जिसके बाद यूजी उसके ऊपर फिर से डिसमेंटल का एक बहुत ही पावरफुल ब्लो मारने जाता है, लेकिन सुकुना उसको डॉज कर लेता है। जिसके बाद सुकुना बोलता है कि जो डिसमेंटल टेक्निक है लीथल टेक्निक है फॉर my self, क्योंकि मैं एक इनकारनेटेड बंदा हूँ और मेगुमी और मेरी सोल के बीच में जो डिसमेंटल असर करेगा ना वो बहुत ज्यादा ब्रूटल होगा, तो इसको डॉज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर मुझे अटैक लगेगा ही नहीं, अगर ये लैंड ही नहीं होगा तो इसका मतलब ही क्या है। एंड जिसके बाद सुकुना यूजी को फिर से एक पंच मारता है। अब हमें यहाँ पे एक फ्लैशबैक देखने मिलता है जहाँ पर यूजी को गोजो बता रहा होता है डोमेन एक्सपांशन के बारे में, जहाँ पर वो जोगो से फाइट कर रहा था। तुम्हें याद है ना वो एपिसोड जिसमें गोजो वर्सेस जोगो की फाइट चल रही थी एंड यूजी को वो ले आया था अपने साथ ताकि उसको डोमेन एक्सपांशन के बारे में सिखा सके। गोजो यूजी को बता रहा होता है कि जब तुम इसको एक्सपांड करते हो ना तो ये टेक्निक को कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जब तुम्हारी पावर अप हो जाती है तुम्हें एक बफ मिलता है, बिल्कुल तुम्हारी वीडियो गेम्स की तरह उसी तरीके से तुम्हें एक बफ मिलता है जब एनवायरमेंट के अंदर थोड़ा चेंजेस आते हैं, उनको पावर अप होता है, बूस्ट मिलता है। और ऐसी कर्स टेक्निक जो कि डोमेन के साथ जुड़ी हुई हो उसका हिट होना गारंटी है। अब फ्लैशबैक तो यहाँ पे खत्म हो जाता है, लेकिन यूजी अब यहाँ पे शुरू हो जाता है विथ his domain expansion. अब आगे नरेटर हमें ये बताता है कि यूजी ने कुसाकाबे के साथ स्विच ट्रेनिंग करके यानी कि सोल स्वैप करके ट्रेनिंग की थी एंड जिस वजह से वो बेसिक फंडामेंटल सीख चुका था बैरियर टेक्निक्स के। एंड जिसके बाद हमें यहाँ पे रिएक्शन देखने मिलता है सुकुना का। And then we are on station, Mumbai station, right. हम लोग स्टेशन पे पहुंच चुके हैं एंड स्टेशन के ऊपर पहुंचने के बाद हमें सुकुना देखने मिलता है with Yuji's body, not Megumi's body. अब सुकुना यहाँ पे यूजी की बॉडी के अंदर बैठा होता है, जिसके बाद सुकुना के सामने से इतादोरी आता है एंड बोलता है लेट्स गो सुकुना, कहाँ पे पता नहीं, चल भाई। And at the end of the chapter हमें यहाँ पे एडिटर का नोट मिलता है जहाँ पे उसने लिखा है कि this deceive one on one heads into an uncharted domain and here it is, JJK manga chapter 264 ends right here. तो चैप्टर तो यहीं पे खत्म हो गया, लेकिन चैप्टर के अंदर जो चीजें हुई हैं वो खत्म नहीं हुई हैं। अब यूजी सुकुना को अपने ट्रेन स्टेशन पे ले चुका है, रेलवे स्टेशन के ऊपर, जहाँ पे यूजी सुकुना को पटरियों पे बांधेगा एंड उसके ऊपर ट्रेन चलाने वाला है। नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं होने वाला, ये मेरी थियरी है, लेकिन यहाँ पे काफी सारा मैसिव चीजें अब रिवील होते हुए देखने मिलने वाली है नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। तो नेक्स्ट वीक नो ब्रेक, हमें जल्दी से चैप्टर देखने मिल जाएगा, हम उसे एंजॉय करने वाले हैं, हमें जानने मिलेगा कि क्या यूजी अब करने वाला है, क्या उसके डोमेन एक्सपांशन का नाम क्या है भैया, और भी बहुत चीज। तो हाँ, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर with ultimate domain clash of Yuji, आ, नाम नहीं मालूम। और अगर तुम लोग को बहुत बढ़िया मांगा देखनी है तो here it is, यहाँ पर ड्रैगन बॉल काकुमी का चैप्टर 3 आ चुका है, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, चैप्टर 4 भी जल्दी एक्सप्लेन कर दूंगा। तब तक के लिए Sayonara. Yo, I did it. This is the domain expansion of Yuji.